Hello friends, welcome you all at Bankers Link YouTube channel. आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं new criteria for MSME classification. तो यहाँ पर जो भी न्यू चेंजेस हुए हैं MSME की डेफिनेशन में, क्लासिफिकेशन में, उसके बारे में हम बात करने वाले हैं। रिसेंटली भारत सरकार ने जो MSME है उसे क्लासिफिकेशन में चेंजेस किए हैं, जिसको उसने गैजेट ऑफ इंडिया के द्वारा जून 26, 2020 को पब्लिश भी किया है। जो कि ये चेंजेस हैं वो 1 जुलाई 2020 से लागू हो जाएंगे। बात करें पुरानी डेफिनेशन की, तो उसमें जो माइक्रो स्मॉल एंटरप्राइजेस थे, माइक्रो स्मॉल एंड मीडियम, उनको दो कैटेगरी में डिवाइड किया गया था। एक मैन्युफैक्चरिंग एक्टिविटी जिसमें हम कुछ मैन्युफैक्चर करते हैं, और एक सर्विस जो कि सेवा इंडस्ट्री होती है उसमें। तो इसमें अलग-अलग क्राइटेरिया थे, लेकिन जो भी ये इसमें लिमिट थी वो बहुत ही पुरानी थी, करीब 2006-7 से ये लिमिट चली आ रही है। तो काफ़ी देखा जाए तो जो प्लांट एंड मशीनरी है, जो इक्विपमेंट्स हैं, उनमें काफ़ी इजाफा हुआ है। तो उस चीज़ को देखते हुए भारत सरकार ने इसमें चेंजेस करने के लिए एक गैजेट नोटिफिकेशन जारी किया है। पुरानी डेफिनेशन के अकॉर्डिंग अगर कोई माइक्रो एंटरप्राइज है इन मैन्युफैक्चरिंग, तो उसमें जो investment in plant and machinery है वो 25 लाख तक का होगा, तो माइक्रो कैटेगरी में आएगी। अगर यही सर्विस सेक्टर की माइक्रो, माइक्रो कैटेगरी एंटरप्राइज है तो उसमें जो investment in plant and machinery वो 10 लाख रुपए तक होगा। इस तरह से स्मॉल के लिए 25 से लाख से ज़्यादा और 5 करोड़ से कम, और स्मॉल के लिए इन सर्विस सेक्टर 10 लाख से ज़्यादा 2 करोड़ से कम, और लास्टली मीडियम के लिए 5 करोड़ से ज़्यादा और 10 करोड़ से कम अगर investment in, in plant and machinery है तो वो मीडियम एंटरप्राइज कहलाएगा। किसका? मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज का। और साथ ही साथ अगर उसमें सर्विस सेक्टर है तो उसमें जो investment in plant and machinery या इक्विपमेंट्स वो रहेगा आपका 2 करोड़ से ज़्यादा लेकिन 5 करोड़ से कम, तो ये कहलाएगा आपका सर्विस सेक्टर का medium enterprises. Now new classification जो कि गैजेट में जारी किया गया है और जो क्लासिफिकेशन है वो 1 जुलाई 2020 से लागू हो जाएगा। जो ये न्यू क्लासिफिकेशन है उसमें कंपोजिट क्राइटेरिया लिया गया है। जो हम पुरानी डेफिनेशन में लेते थे investment in plant and machinery, तो उसको भी यहाँ पर एक क्राइटेरिया बनाया गया है। और साथ ही साथ जो उसका टर्नओवर है पर्टिकुलर इंडस्ट्री का या फर्म का, उसको भी साथ में लिया गया है। और यहाँ पर ये दो कैटेगरी नहीं है मैन्युफैक्चरिंग और सर्विसेज के लिए अलग-अलग, यहाँ पे जो कैटेगरी है उनको कंबाइन किया गया है। मैन्युफैक्चरिंग एंड सर्विस सेक्टर दोनों के लिए तीन कैटेगरी बनाई गई है, जो कि micro, small and medium category होती है।
माइक्रो कैटेगरी में आने के लिए जो उसका इन्वेस्टमेंट है इन प्लांट एंड मशीनरी या इक्विपमेंट्स वो एक करोड़ से कम होना चाहिए और जो उसका टर्नओवर है वो पाँच करोड़ से कम होना चाहिए, तो हम उसको माइक्रो एंटरप्राइजेस बोलेंगे। किसके लिए? मैन्युफैक्चरिंग या सर्विस सेक्टर के लिए। फिर बात आती है स्मॉल कैटेगरी के लिए। तो स्मॉल कैटेगरी में जो investment in plant and machinery या इक्विपमेंट्स वो होगा आपका लेस देन टेन करोड़। तो जो स्मॉल सेक्टर है उसमें जो टर्नओवर होगा मैक्सिमम वो पाँच लाख पचास करोड़ से कम होना चाहिए एनुअल टर्नओवर, तो वो हम स्मॉल कैटेगरी की उसको यूनिट या एंटरप्राइज मानेंगे। फिर है मीडियम कैटेगरी, जो उसमें इन्वेस्टमेंट है वो 20 करोड़ से कम होना चाहिए और जो उसका टर्नओवर है 100 करोड़ से कम होना चाहिए, तो हम उसको मीडियम एंटरप्राइज मानेंगे। अब बात आती है जो अगर माइक्रो यूनिट है कोई, अगर उसका टर्नओवर या इन्वेस्टमेंट कोई भी एक इसमें क्राइटेरिया से फिट हो जाता है, यानी कि अगर उसका मान लीजिए इन्वेस्टमेंट एक करोड़ से एक करोड़ या उससे ज़्यादा हो गया है तो वो सीधे स्मॉल कैटेगरी में मानी जाएगी। इन दोनों में से कोई भी एक अगर कोई कंप्लीट करती है तो माइक्रो कैटेगरी से वो स्मॉल कैटेगरी में चली जाएगी, और अगर स्मॉल से मीडियम में जाना है तो उसे इन्वेस्टमेंट या फिर टर्नओवर में से कोई भी एक क्राइटेरिया फुलफिल करना होगा, तो वो मीडियम कैटेगरी की एंटरप्राइज मानी जाएगी। Friends, thanks for watching this video. अगर इस वीडियो में अभी कोई आपको कोई भी डाउट या क्वेश्चन है वो हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। Friends, thanks for watching this video.